वीडियो की अपन शुरुआत करते हैं। देखिए आ, सबसे पहले कुछ बेसिक सा इन्फॉर्मेशन आप सभी को जानना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। यहाँ पर आप लोग देख लीजिए इंटरमीडिएट एग्जामिनेशन 2023 परीक्षा के लिए जो है ये एनुअल एग्जाम जो आपका 2023 में होने वाला है उसके लिए काफ़ी ज़्यादा खास है। और ये जो आपका कौन कौन से स्ट्रीम है, I A, I S C, I com, art science commerce सभी स्ट्रीम के लिए जो है स्टूडेंट के लिए है। और आपके एग्जाम में कोई भी सेट कोड दिया जा सकता है ए से एच तक, यानी ए टू एच में कोई भी सेट कोड दिया जाएगा, लेकिन आपको कोई भी कोड रहे क्वेश्चन आप सभी छात्र को सेम मिलने वाला। अगर आप लोग डेली अगर आप लोग एक एक क्वेश्चन अगर आप लोग याद करते हो, डेली क्लास करते हैं, तो 60 के 60 ऑब्जेक्टिव आपको एग्जाम में लड़ने वाले हैं। और न्यू पैटर्न के अकॉर्डिंग आपको एग्जाम में जो है 60 ही ऑब्जेक्टिव जो है दिए जाएंगे। ठीक है, तो चलिए आज की कमाल की जो वीडियो की अपन शुरुआत करते हैं और सभी बच्चे इस वीडियो को जो है ध्यानपूर्वक जरूर देखना है। ठीक है, चलिए सबसे पहला आज का क्वेश्चन देख लेते हैं। आपकी स्क्रीन पे प्रश्न आ चुका है और ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में लगातार प्रश्न पूछा जाता है। जल्दी जल्दी आंसर लगाओ, इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा। सबसे पहला क्वेश्चन पूछा जा रहा है why do you tell a lie की बात हो रही है और यहां पर पूछा जा रहा है करेक्ट पैसिव वॉइस। पांच नंबर आपके एग्जाम में जो है एक्टिव टू पैसिव से आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा। चलिए जल्दी जल्दी आंसर लगाओ, इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा। प्रश्न आपके नजर के सामने और सभी बच्चे का आंसर आना चाहिए। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन देखिए पूछा जा रहा है क्या, किस लेवल का आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा। जल्दी जल्दी आंसर लगाओ। चलिए राहुल प्रजापति जुड़ चुके हैं, लिखने कैसे हैं गुरुजी आप, बहुत बढ़िया हैं। चलिए सभी बच्चे का आंसर आना चाहिए। देखिए क्वेश्चन में आप, आपके एग्जाम में किस लेवल का प्रश्न पूछा जाएगा धुरंधर स्टूडेंट, ये नहीं कि आपके इजी लेवल का क्वेश्चन पूछा जाएगा, बिल्कुल भी नहीं पूछा जाएगा। ओके पूछा जा रहा है क्या, चलिए जल्दी जल्दी आंसर लगाओ, सभी बच्चे का आंसर आना चाहिए। देखिए प्रश्न क्या पूछा जा रहा है, प्रश्न का लेवल देखिए किस लेवल का क्वेश्चन पूछा जाता है आपके एग्जाम में। देखिए बात हो रही है why do you tell a lie की बात हो रही है, यहाँ पर इसको आपको पैसिव वॉइस में जो है बना, लगातार आपके एग्जाम में प्रश्न जो है ये पूछा जाता है और सभी बच्चे का आंसर बिल्कुल करेक्ट आंसर आ रहा है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्योंकि जब भी डब्ल्यू एच क्वेश्चन होगा उसको सेम लिखना। अब देखो do does किस में सिंपल प्रेजेंट लगता है उसके साथ इज लगेगा, और यहाँ पर देखिए ऑब्जेक्ट जो है उसको सब्जेक्ट होंगे, ए लाई के लिए क्या लगेगा, इज लगेगा। अब ये जो टेल है ये किसमें बदलेगा, टोल्ड में बदलेगा और पैसिव वॉइस में बाय लगता है। और यू जो सब्जेक्ट है ये आपका चेंज हो जाएगा ऑब्जेक्ट में। और जो भी बच्चे ऑप्शन सी लगा दिए, गजब की तैयारी आप लोग एग्जाम में कमाल करके आओगे। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, क्वेश्चन में दो। देखिए दूसरा नंबर क्वेश्चन देखिए आपकी स्क्रीन पे प्रश्न आ चुका है। प्रश्न पूछा जा रहा है क्या, ही लव्ड मी। और देखिए कितना लगातार प्रश्न ये एग्जाम में पूछा जा रहा है। अब बताओ इस क्वेश्चन का पैसिव वॉइस क्या हुआ। देखिए यहां पर लव्ड से ही आपको पता चल गया ये आपका सब्जेक्ट प्लस we to है। और जब भी सब्जेक्ट प्लस we to रहे, ध्यान दीजिएगा, जब भी सब्जेक्ट प्लस we to रहे आपको क्या कौन से ऑप्शन चूज करना, वाज या वेयर का। इतना अगर माइंड में आया तो आप लोग आंसर ऑप्शन डी लगा दोगे। क्यों, वाज वेयर देखो कहां पर है, ऑप्शन सिर्फ और सिर्फ डी में ही दिख रहा है, तो आंसर क्या हुआ डी। याद रखना जब भी आपको क्या मिले एक्टिव वॉइस में we to मिले, जैसे यहाँ पर देखो लव्ड है यानी we to लगा हुआ, तो इसका जब भी पैसिव बनेगा क्या लगेगा, या तो वाज लगेगा सब्जेक्ट अकॉर्डिंग या तो वेयर लगेगा। तो यहीं से आपको पता चल गया क्या हो जाएगा, वाज या वेयर वाले, तो यहां से पता चल गया ऑप्शन डी। अब देखो इसको बनाते हैं, मी का आई हो गया और जैसे we to है तो वाज या वेयर लगेगा सब्जेक्ट अकॉर्डिंग, तो यहाँ आई के साथ वाज हो गया, लव्ड का लव हो गया, पैसिव वॉइस में बाय हो गया, और यहाँ ही जो सब्जेक्ट है वो आपका चेंज हो गया ही में। और जो भी बच्चे ऑप्शन डी लगा दिए, गजब की आप लोगों की जो तैयारी है बहुत बढ़िया है तैयारी, सिर्फ इस तैयारी को आपको फॉलो करना है। चलिए अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री। अब देखिए क्वेश्चन देखिए पूछा जा रहा है क्या, we dash him yesterday की बात हो रही है। अब देखिए साइंस और कॉमर्स में लगातार यह प्रश्न पूछा गया और आर्ट्स में भी पूछा जा रहा है। जल्दी जल्दी आंसर को यहां पर पूछा जा रहा है चूज the suitable option. बताओ यहां पर क्या होगा, वेयर विजिटिंग हो जाएगा या विजिटेड होगा या है विजिटेड होगा या will be visiting होगा। देख रहे हैं क्वेश्चन का लेवल किस लेवल का आपके एग्जाम में प्रश्न जो है बनने वाले हैं, सभी बच्चे देख लीजिए। अब आंसर दो इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या होगा। अब देखो जब भी सेंटेंस में आपको मिले यस्टरडे, ध्यान दीजिएगा, जब भी आपको सेंटेंस में यस्टरडे दिखे तो आपको क्या करना है, पास्ट वाला ऑप्शन आपको देखना है। अब देखो पास्ट वाले ऑप्शन की अगर बात करें, यहां है नहीं है, यहां पर देखो विजिट का क्या होता है, we to visited हो जाएगा, यानी वी क्या हो जाएगा, we visited हो जाएगा, है ना, हिम यस्टरडे। ऑप्शन क्या होगा, बी इस क्वेश्चन का सही जवाब है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चलिए बहुत बढ़िया, सरकारी BSEB डी लगा रहे, वेरी गुड। डी कैसे होगा, यहां पर आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा। ऋचा कुमारी हो गया, अंकित कुमार हो गया, है ना। चलिए बहुत बढ़िया, सभी लिट्टी चोखा हो गया, खुशी कुमारी हो गया। चलिए बहुत बढ़िया, सभी बच्चे का आंसर रहा है, वेरी गुड। ओके चलिए अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर देखिए फोर, देखिए पूछा जा रहा है क्या, यस्टरडे, ध्यान दीजिए बात हो रही यस्टरडे I dash जो है टू बाय ब्रेड की बात हो रही है, और यहां पर पूछा जाए चूज the suitable option. अब बताओ कौन से सूटेबल ऑप्शन है। जब भी सेंटेंस में यस्टरडे दिखे, यहां से आपको पता चल गया कि आपको पास्ट का ऑप्शन चूज करना। अब देखो, अब देखो ऑप्शन को ढूंढो कहां पर पास्ट दिख रहा है। अब देखो गो जो है इसका we to क्या हो जाता है, वेंट होता है, और यहां पर नजर के सामने आपको दिख गया ऑप्शन डी, यहां पर क्या हो जाएगा, वेंट लग जाएगा, यानी yesterday I went to buy bread हो जाएगा, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर है। अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए पूछा जा रहा है क्या, they dash here next week. अब देखो इस लेवल का जो क्वेश्चन है, इस टाइप का क्वेश्चन आपके एग्जाम में दो मार्क्स का पूछा जाता है, प्रत्येक ईयर पूछा जाता है, ध्यान दीजिएगा, प्रत्येक ईयर आपके एग्जाम में इस टाइप का क्वेश्चन पूछा ही जाता है। अब आंसर लगाओ इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या होगा। यहां पर बात हो रही दे है और यहां नेक्स्ट वीक, नेक्स्ट वीक हो, नेक्स्ट नेक्स्ट डे हो, जब भी नेक्स्ट लगा रहे उसके बाद कोई भी वर्ड है उससे कोई फर्क नहीं है, उसको आपको कौन से सेंटेंस में चूज करना, सब्जेक्ट प्लस we one या वी फाइव प्लस ऑब्जेक्ट वाले ऑप्शन आपको चूज करना है, यानी सिंपल प्रेजेंट वाले ऑप्शन आपको देखना है। अब देखो ऑप्शन की अगर बात की जाए, अगर ये नहीं रहेगा, अगर सिंपल प्रेजेंट का ऑप्शन नहीं रहेगा तो सिंपल फ्यूचर, यहां पर सिंपल प्रेजेंट की अगर बात की जाए तो यहाँ एक भी ऑप्शन नहीं है, लेकिन सिंपल फ्यूचर वाले ऑप्शन है तो वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो फिलहाल ऑप्शन डी हो जाएगा सही उत्तर, यानी क्या हो जाएगा, they will कम हो जाएगा, ठीक है, they will come here जो है नेक्स्ट वीक होगा। अगर यहाँ पर प्रेजेंट का ऑप्शन होता तो वो आपका करेक्ट हो जाता। ओके, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर छह देखिए, यहाँ पर बात हुई my brother did not dash her की बात हो रही है, I A I S C I com art science commerce सभी स्ट्रीम में यह प्रश्न पूछा गया। अब आंसर लगाओ इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। देखिए प्रश्न किस लेवल का आपके एग्जाम में पूछा जाता है। देखो जब भी बात हो यहाँ पर देखो did not की बात हो रही है, ध्यान दीजिएगा आपको एग्जाम में अगर देखने के लिए मिले do not मिले या डज not मिले, ठीक है, या आपको did not मिले, इसके बाद हमेशा क्या लगता है, इसके बाद हमेशा we one लगता है। अब देखो we one की अगर बात की जाए, यहां पर देखो ऑप्शन ढूंढो, we one कहां पर दिख रहा है, ऑप्शन सी में दिख रहा है। चूज जो होता है आपको C H double O S C होता है चूज, और एग्जाम में जो है स्पेलिंग करेक्ट करने के लिए भी जो है प्रश्न पूछा जाता है, तो आपको अच्छी तरह से याद रखना चूज होता है C H double O S C होता है। ओके, और सभी बच्चे आज के सेशन में बहुत बढ़िया आंसर दे रहे हैं, वेरी गुड। अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए बात हो रही है क्या, द, देखो यहां पर टीचर्स लिखा है, यहां पर क्या होगा the teacher हो जाएगा, ठीक है। देखिए बात हो the teacher जो है डैश the lesson yesterday. अब देखो यस्टरडे इस टाइप का क्वेश्चन आपके दो तीन मार्क्स का पूछा जाता है, तो सभी बच्चे एकदम ध्यान से बनाइए। अब यस्टरडे दिखा तो अब ऑप्शन क्या होगा, पास्ट के वाले आपको ऑप्शन चुनना चूज करना। तो यहाँ पर देखो टीचर्स है वी फाइव है टॉट मिल रहा है, यहाँ से आपको पास्ट वाले ऑप्शन दिख गया, क्या होगा टीच का जो we to होता है वो टॉट होता है। तो जो भी बच्चे ऑप्शन बी चूज किए बिल्कुल सही होता है, the teacher taught the lesson yesterday होगा। अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर एट देखिए यहाँ पर प्रश्न पूछा जा रहा है क्या, you are you are dash the poor की बात हो रही है, यहां पर पूछा जा रहा है क्या सूटेबल ऑप्शन की बात हो रही है, will help होगा या हेल्प होगा या हेल्पिंग होगा या हैड हेल्प्ड होगा। अब आंसर लगाओ इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा, जल्दी से जल्दी आंसर दो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। लगातार आपके एग्जाम में प्रश्न जो है ये पूछे जाते हैं, जल्दी से जल्दी आंसर लगाओ इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। बोलोगे सर ये इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, क्वेश्चन दिखते के साथ आप लोग आराम से आंसर लगा सकते हो ऑप्शन नंबर सी। क्यों, देखो आपको एक हमने प्रेजेंट कंटिन्यूअस का स्ट्रक्चर आपको पता होगा क्या is M R के बाद हमेशा क्या लगता है we four लगता है। यहां पर देखो आर तो दिया गया है, is M R के बाद we four लगता है, यहीं से पता चल गया हेल्प वर्ड वर्ब यूज हो रहा था, इसका we four क्या हुआ हेल्पिंग हो जाएगा, यानी H E L P I N G helping. Option की बात की जाए तो ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही जवाब है और सभी बच्चे ने बिल्कुल करेक्ट आंसर चूज करें और गजब की आप लोगों की जो तैयारी का लेवल है। चलिए अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए। अब ये गेस्ट क्वेश्चन है आपकी जो सेंटअप एग्जाम होने वाला है दो हज़ार बाईस में वो और दो हज़ार तेईस में आपका एनुअल एग्जाम है, दोनों के लिए काफी ज्यादा गेस्ट क्वेश्चन है। अब देखिए बात हो रही है it dash since morning की बात हो रही है। अब यहां पर पूछा जाए चूज this suitable option, बताओ कौन से जो है ऑप्शन यहां पर आपका करेक्ट हो जाएगा। अब आंसर लगाओ इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर का सूटेबल ऑप्शन बताओ कौन से करेक्ट हो जाएंगे। तो बोलोगे सर सिंस और फॉर किस में लगता है, या तो हैज बीन में या तो have been में। तो आंसर यहां से आपको पता चल गया ऑप्शन में भी क्या होगा बी, यानी it has been हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि आपको पता है कि सिंस और फॉर किसमें लगता है, हैज बीन या तो have been में। यहीं से ऑप्शन से आपको पता चल गया ऑप्शन बी।
ओके, अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर दस, देखिए ये आपका बुक से क्वेश्चन है। यहाँ पर प्रश्न पूछा जा रहा है my experiment with truth was written by dash की बात हो रही है। अब बताओ माय एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ जो है किनके द्वारा लिखा गया है, जल्दी जल्दी आंसर लगाओ। आपके पास चार ऑप्शन यहाँ पर देखो दिया जा रहा है। अब आंसर बोलोगे सर इसका क्या होगा करेक्ट आंसर। देखो माय एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ जो है ये महात्मा गांधी के द्वारा जो है लिखा गया और ये महात्मा गांधी जी का जो है ऑटोबायोग्राफी है, ठीक है, आत्मकथा है। ओके, तो आपको अच्छी तरह से याद रखना ये महात्मा गांधी जी का क्या है, ऑटोबायोग्राफी है। ओके, और हाँ महात्मा गांधी जी की जब बात हो रही तो आप सभी छात्र को अच्छी तरह से याद रखना महात्मा गांधी जी जो है कौन से चैप्टर के लेखक हैं, एग्जाम में प्रश्न बनता है, यहाँ से आप सभी छात्र को अच्छी तरह से याद रखना इंडियन सिविलाइजेशन, ध्यान दीजिएगा इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर, ठीक है, के लेखक कौन है, महात्मा गांधी जी हैं। आपके लिए हमें दो क्वेश्चन दे रहा, महात्मा गांधी जी का जन्म कब हुआ था और मृत्यु कब, बॉर्न और डाइट कब हुई, ये आप लोग कमेंट सेक्शन में आंसर दीजिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। ग्यारह नंबर प्रश्न देखिए, प्रश्न पूछा जाए doctor Zakir Hussain was a great dash. Doctor Zakir Hussain जो थे एक महान क्या थे पता है, ये नेशनलिस्ट यानी राष्ट्रवादी थे, जो कि ऑप्शन यहाँ पर जो जो बच्चे सी चूज किए बिल्कुल करेक्ट आंसर है, नेशनलिस्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, यहाँ पर प्रश्न पूछा जाए क्या, doctor Zakir Hussain took the oath as the dash. Doctor Zakir Hussain जो थे वो टुक किए किस चीज का, ओथ का, यानी ओथ का शपथ लिए थे। अब बताओ सब सॉरी शपथ लिए थे लेकिन किस चीज का लिए थे ये पूछा जा रहा है। तो यहां पर बोलोगे सर इन्होंने जो ओथ लिए थे प्रेसिडेंट या गवर्नर होगा या मिनिस्टर या मेयर की बात हो रही है, तो बोलोगे सर इन्होंने जो ओथ लिए थे ये प्रेसिडेंट का शपथ लिए थे, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा प्रेसिडेंट का। तो अच्छी तरह से याद रखना ऑप्शन ए इसका जो जो बच्चे चूज किए बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है। प्रश्न पूछा जा रहा है क्या, Nanu Kaka was the narrator's that. Nanu Kaka जो थे ये नरेटर्स के क्या थे, मैटरनल अंकल थे या फादर थे या कजन थे या मदर की बात हो रही है, तो बोलोगे सर नानू काका की बात हो रही है। ये आपके बुक से क्वेश्चन है और बुक वाले क्वेश्चन एग्जाम में आपको पचास मार्क्स के पूछे जाएंगे, है ना, तो सभी बच्चे एकदम ध्यान से बने दिए। अब आंसर लगाओ इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा। प्रश्न देखिए, अब आंसर लगाओ जल्दी से जल्दी, सभी बच्चे का आंसर आना चाहिए। अब जल्दी जल्दी आंसर दो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। चलिए बहुत बढ़िया सभी बच्चे का आंसर है। नानू काका जो नरेटर्स थे ये मैटरनल अंकल थे और जो भी बच्चे ऑप्शन ये चूज किए बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। चलिए अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए जल्दी जल्दी आंसर लगाओ, अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। क्वेश्चन में चौदह देखिए, अब आंसर लगाओ इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा। प्रश्न देखिए, अब आंसर लगाओ इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। प्रश्न पूछा जा रहा है the line जो है and the nightingale is dumb is taken, ये जो लाइन आपका दिया गया है ये कौन से चैप्टर से लिया गया है। चलिए चार ऑप्शन दिया जा रहा है, जल्दी जल्दी आंसर लगाओ इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा। चलिए बहुत बढ़िया, सभी बच्चे का आंसर आना चाहिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और लाइक कर लीजिएगा जरूर। चलिए, और एक एक क्वेश्चन याद कर लीजिएगा क्योंकि एग्जाम में एक भी क्वेश्चन आपके छूटने वाले नहीं है, लेकिन लगातार आपको मेहनत करने की आवश्यकता है। अगर लगातार आप लोग एक लगातार अगर कंटिन्यू अगर मेहनत करते हो, होता है ना मेहनत इतनी खामोशी और इतनी शिद्दत से करना कि आपका सफलता शोर मचा दे, एकदम आपको लगातार कंटिन्यू अगर मेहनत कीजिएगा तो जाहिर सी बात है आप लोगों का जो तैयारी का लेवल है वो काफ़ी ज़्यादा जो है इंप्रूव होगा। और आपके अंदर देखिए एक होता है क्या, जवाब देना है ज़रूर, ठीक है। बहुत सारे बच्चे क्या कहते हैं, क्वेश्चन देखते हैं और याद करते जाते हैं। देखो डिसीजन लेने की एबिलिटी होनी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। बहुत सारे बच्चे डिसीजन नहीं ले रहे, आंसर क्या होगा, करेक्ट आंसर, गलत भी आंसर दो लेकिन लगाओ, तभी एग्जाम में कमाल करके आओगे। फिलहाल इस क्वेश्चन का जो जो बच्चे ऑप्शन इसका बी चूज किए बिल्कुल करेक्ट आंसर है। यहाँ पर प्रश्न पूछा गया था, ये लाइन जो है, the line जो है and the nightingale is dumb जो ये कौन से चैप्टर से लिया गया, now the leaves are falling fast से लिया गया और सभी बच्चे का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगले क्वेश्चन की बात करें, वाल्ट व्हिटमैन जो थे वो क्या थे, वाल्ट व्हिटमैन जी की बात हो रही है और ये जो थे ये अमेरिकन पोएट थे। ध्यान दीजिएगा ये क्या थे, बार बार आपके एग्जाम में प्रश्न जो है पूछे जाते हैं कौन से पोएट हैं, तो आप सभी छात्र को अच्छी तरह से याद रखना ये अमेरिकन पोएट थे, है ना। अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, सोलह नंबर प्रश्न देखिए आपकी स्क्रीन पे है, बात हो रही है रविन्द्रनाथ टैगोर की बात हो रही है। अब बताओ इन्होंने क्या लिखा, चलिए गीतांजलि, सावित्री या मैकबेथ होगा या मधुमती होगा। चलिए आंसर लगाओ, जल्दी जल्दी आंसर लगाओ। इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या होगा। देखो बात हो रही रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा क्या लिखा गया है, बोलोगे सर ये तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है, गीतांजलि के लेखक कौन है, रविन्द्रनाथ टैगोर। और ये क्वेश्चन आपके बुक से नहीं है, आपके चैप्टर जो उससे बाहर का कुछ ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं जो ये आपके लिए हम सेलेक्ट किया और ये क्वेश्चन बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो आपको अच्छी तरह से याद रखना गीतांजलि के लेखक रविन्द्रनाथ टैगोर जी हैं। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन में सत्रह देखिए, ये भी क्वेश्चन आपके बुक से बाहर है लेकिन एग्जाम में पूछा जाता है। A passage to India was written by dash. अब बताओ ए पैसेज टू इंडिया जो है ये किनके द्वारा लिखा गया था, जल्दी जल्दी आंसर लगाओ, जल्दी जल्दी आंसर लगाओ। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा, a passage to India E M Forster के द्वारा लिखा गया है, तो ऑप्शन क्या होगा, सी इसका करेक्ट आंसर है। अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर अठारह देखिए, बा-, बात हो रही the teacher dash the lesson yesterday. अब देखो यहाँ पर यस्टरडे है तो टॉट होगा, बिल्कुल हमने पहले भी क्वेश्चन पूछा गया था, ऑप्शन बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, क्वेश्चन उन्नीस देखिए बात हो रही है when Radha dash back and she will sleep की बात हो रही है। अब यहाँ पर बताना कौन से ऑप्शन आपका करेक्ट होगा, काफी ज्यादा जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब आंसर लगाओ इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या हुआ। अब देखिए अगर दो सेंटेंस अगर एक साथ हो, जैसे फिलहाल यहां पर देखो when Radha dash back की बात हो रही है एंड शी will sleep, आपको एक ट्रिक बताता हूं, यहां देखो सी will sleep से पता चल रहा है क्या, सब्जेक्ट प्लस, सेल या will plus क्या है, we one है, ठीक है। ये आपका हो गया सिंपल फ्यूचर का। अगर एक साइड अगर आपका सिंपल फ्यूचर हो तो दूसरा आपको क्या करना है, सिंपल प्रेजेंट यानी सब्जेक्ट प्लस we one या वी फाइव प्लस ऑब्जेक्ट, ये वाले ऑप्शन आपको चूज करना है। अब देखो यहां से आपको पता चल गया कि आखिर ऑप्शन होगा तो कौन सा ऑप्शन होगा, ठीक है। चलिए आंसर लगाओ क्वेश्चन में उन्नीस का सही जवाब क्या होगा, ठीक है। चलिए चलिए जल्दी जल्दी आंसर लगाओ इस क्वेश्चन का सही जवाब। देखते हैं कितने स्टूडेंट का सही उत्तर आता है। चलिए यहाँ पर सोनू हो गया, लिट्टी चोखा, खुशी कुमारी हो गया, आ, मनीषा कुमारी, रिया कुमारी, आ, रूबी हो गया, उसके बाद आ, सरकारी BSEB हो गया, लिट्टी चोखा हो गया, ओके चलिए खुशी खान हो गया, बहुत बढ़िया। देखिए बहुत सारे बच्चे बिल्कुल करेक्ट आंसर दे रहे है ना, कृष्णा कुमार बिल्कुल सही उत्तर दे रहे, भारती का भी सही आ रहा है आंसर, ऋषा कुमारी भी बहुत बढ़िया आंसर दे रहे है ना, अभिनंदन हो गया, गजब। चलिए सभी बच्चे बिहार, देखिए बिहार BSEB का बिल्कुल गलत आंसर, ये आंसर दे रहे सी केम, जो कि बिल्कुल भी नहीं होगा। देखो अगर आपका एक हमने यहाँ स्ट्रक्चर भी बता दिया हूँ, फिर गलती कैसे हो रहा। अगर आपका एक अगर सिंपल फ्यूचर रहेगा तो दूसरा आपको आंसर क्या देना, सिंपल प्रेजेंट देना। यहाँ स्ट्रक्चर से भी आप लोग जो है करेक्ट आंसर चूज कर सकते हो। क्या करोगे, करेक्ट आंसर चूज कर सकते हो। तो यहाँ पर पता चल गया कम्स हो जाएगा। क्यों, राधा के साथ, राधा क्या है, राधा थर्ड पर्सन है, है ना, ही शी इट नाम के साथ क्या लगेगा, आपको सिंपल सा वी फाइव लगेगा, तो कम का क्या हो जाएगा, कम्स हो जाएगा। तो ऑप्शन बी होगा, ना कि सी होगा, ना ही ए होगा, ना ही डी होगा। एग्जाम में इस टाइप का क्वेश्चन आपके एग्जाम में एक से दो मार्क्स के बनेंगे, तो इस टाइप के क्वेश्चन जरूर ध्यान में रखिएगा। अगर एक सेंटेंस आपका सिंपल फ्यूचर रहे तो दूसरा आपको प्रेजेंट वाले ऑप्शन चूज करना, याद रखना। When Radha comes back and she will sleep. Next question की बात कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखिए। अब यहां पर आंसर लगाओ इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। प्रश्न देखिए बात हो रही है क्या, you are the dash poor की बात हो रही है, गेस क्वेश्चन है आपकी दो हज़ार तेईस परीक्षा के लिए। अब आंसर दो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। देखो you are the dash की पुअर बात हो रही है, हमने आपको जस्ट ऊपर आपको एक कॉन्सेप्ट दिया, सेम वही क्वेश्चन है, लेकिन देखते क्या होगा। Is M R के बाद क्या लगता है डियर स्टूडेंट, जल्दी जल्दी आंसर लगाओ। बोलोगे सर जी is M R के बाद हमेशा क्या लगेगा, वी फोर लगता है। अब देखो आंसर अगर ढूंढे यहां पर दिख गया option number C, you are the helping poor हो जाएगा। ऑप्शन सी इसका क्या होगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। और बहुत बढ़िया सभी बच्चे आंसर दे रहे हैं, बहुत ही लाजवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, we dash help the poor. बताओ हम लोगों को क्या करना चाहिए, गरीबों को मदद करनी चाहिए, इसलिए यहां पर हो जाएगा शुड, यानी we should help the poor हो जाएगा। ऑक्सिलरी वर्ब इस टाइप का क्वेश्चन पूछा जाता और इसमें बच्चे अक्सर फंसते हैं, लेकिन आपको फंसने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि, क्योंकि Education Galaxy के स्टूडेंट जो है एग्जाम में कमाल करने वाले हैं, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, ट्वेंटी टू नंबर प्रश्न देखिए, बाईस नंबर प्रश्न है, कमला दास जी जो है कौन से पोएटेस हैं। चलिए कमला दास जो है is and dash poetess की बात हो रही है, या अमेरिकन पोएटेस है या अफ्रीकन पोएटेस है या इंडियन होगा या नन ऑफ this की बात हो रही है। अब आंसर लगाओ इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या होगा। ये क्वेश्चन लगातार प्रश्न पूछा जाता है, हम सभी बच्चे का चैट देखते हैं। चलिए रिया कुमारी जल्दी से जल्दी 22 आप लोग क्वेश्चन के साथ आंसर दो। जैसे मान लीजिए 22 का आंसर जो होगा ए होगा या बी होगा या सी होगा या डी, इस तरह लिख के दीजिए आंसर, ठीक है, तभी तो पता चलेगा आप आंसर किसका दे रहे हैं। बहुत सारे बच्चे एबीसीडी एबीसीडी लिखोगे, ऐसे में पता ही नहीं चल रहा है कि आप लोग पीछे वाला क्वेश्चन का आंसर दे रहे हो या आगे वाला क्वेश्चन का आंसर दे रहे हो, 22 का आंसर दे रहे हो या 21 का आंसर दे रहे हो। तो इसमें आपको क्या करना है, एबीसीडी लिख के क्वेश्चन के साथ आंसर देना है। चलिए आंसर लगाओ।
जल्दी से जल्दी आंसर लगाओ इस क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन के साथ आपको आंसर देना है, ठीक है, ये नहीं कि बिल्कुल ऐसे नहीं देना है। ओके चलिए, सरकारी BSEB बिल्कुल सही उत्तर दे रहे, कृष्ण नंदन झा हो गया, लिट्टी चोखा, सोनू कुमार हो गया, एमडी हो गया, खुशी खान हो गया, भारती, विवेक, गोविंद, अनीश कुमार, ऋचा कुमारी, लिट्टी चोखा। क्या बात है, लिट्टी चोखा तो एकदम सबको लिट्टी खिलाओ, है ना। और बहुत बढ़िया आंसर दे रहे हैं, क्या बात है, सभी बच्चे बिल्कुल करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन का चूज किए। समझिए एग्जाम में एक नंबर बन चुका है, क्योंकि कमला दास जी जो है ये इंडियन पोएटेस हैं। कौन से पोएटेस हैं? इंडियन पोएटेस हैं। जो भी बच्चे ऑप्शन इसका क्या चूज किए, ऑप्शन सी लगा दिए, बिल्कुल करेक्ट आंसर है और आप लोगों ने तो कर दिया है कमाल। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन में 23 है, बात हो रही है when was Manohar Malgaonkar born. अब बताओ मनोहर मालगांवकर जी जो हैं इनका जन्म कब हुआ था? 1917 ईस्वी में या 1915 ईस्वी या 1916 या 1913 ईस्वी की बात हो रही है। तो मनोहर मालगांवकर जी का जन्म हुआ था 1913 ईस्वी में, जो कि ऑप्शन यहाँ पर डी करेक्ट आंसर है। अगले क्वेश्चन की बात करें, my experiment with truth was written by, my experiment truth Mahatma Gandhi ji, सबको पता चल गया, बिल्कुल सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी। जन्म मृत्यु हमने पहले भी बताया, इसका आंसर आप लोग जरूर दीजिएगा। महात्मा गांधी जी का जन्म कब हुआ और मृत्यु, कमेंट सेक्शन में आंसर देना है। और हाँ, ये कौन से चैप्टर के लेखक है याद रखना, इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर के लेखक है। अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर 25। अब आंसर लगाओ, ये क्वेश्चन का आंसर देखते हैं कितने बच्चे सही देते हैं। अगर आप लोग इस क्वेश्चन का सही आंसर दे देते हैं, देखिए who got Nobel prize in literature 1950, बताओ किनको नोबेल प्राइज मिला लिटरेचर में 1950 में? Bertrand Russell, Zakir Hussain, H Wells या महात्मा गांधी। अगर इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आप लोग अगर देते हैं तो समझ लीजिए आप लोगों का जो तैयारी का लेवल है वो काफी ज्यादा जो है जबरदस्त है। हम देखते हैं सभी बच्चे क्वेश्चन के साथ आंसर दो, तभी हमको पता चलेगा कि आप आ, किस क्वेश्चन का आंसर लगा रहे हो। नहीं तो बहुत सारे बच्चे A B C D answer दे रहे हैं, कुछ पता ही नहीं चल रहा है कि आंसर कौन से क्वेश्चन के दे रहे हो कौन से नहीं। आप लोग क्वेश्चन के साथ ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन जो लिख रहे हैं आपको क्या करना है, क्वेश्चन और आंसर दोनों एक साथ देना। मतलब मान लीजिए 25 का जो आंसर ये होगा, बी होगा, सी होगा या डी होगा, जो भी आंसर है आपको क्या करना है, ये जैसे 25 का ये होगा तो ये लिखना, बी होगा बी होगा लिखना, सी होगा सी लिखना, इस तरह आपको लिखने की जरूरत है। बात आ गई समझ में सभी बच्चे को? चलिए चलिए बताइए नोबेल पुरस्कार जो है किन्हें मिला 1950 में साहित्य के लिए? जल्दी जल्दी आंसर लगाओ। और सभी बच्चे आज के सेशन में तो कमाल कर दिए और बहुत बढ़िया, क्या बात है। 23 का यहाँ पर क्या आंसर दे रहे हो? चलिए बहुत बढ़िया, जल्दी जल्दी आंसर लगाओ। 25 का सही उत्तर क्या होगा? 25 का यहाँ पर गलत आंसर देने वाले छात्र की अगर बात की जाए है ना, तो यहाँ पर गलत हो गया आपका आंसर। बहुत सारे बच्चे गलत दे रहे हैं, है ना। सरकारी BSEB भी गलत दे रहे हैं, खुशी खान बिल्कुल सही उत्तर दे रहे, संतोष कुमार बहुत सुंदर, अभिनंदन गुप्ता बिल्कुल गलत आंसर दे रहे, उसके बाद दिलखुश कुमार बिल्कुल सही है, उत्तम मुस्कान बिल्कुल गलत है, है ना। बहुत सारे बच्चे सही दे रहे, बहुत का गलत आंसर आ रहा है, लेकिन ये क्वेश्चन बार बार एग्जाम में पूछा जाता है और सभी बच्चे का इसमें करेक्ट नहीं आ रहा है। बहुत बच्चे का करेक्ट आ रहा है, बहुत का गलत आ रहा है, लेकिन ये क्वेश्चन सभी को अच्छी तरह से याद रखना। प्रश्न बात हो रही है, क्वेश्चन पूछा जा रहा है who got Nobel prize in literature in 1950, यानी किनको जो है नोबेल प्राइज जो है लिटरेचर के लिए 1950 में मिला था। तो बताओ ये मिला था बर्ट्रेंड रसल जी को मिला था। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा, ना कि ऑप्शन बी सी डी बिल्कुल गलत आंसर है, याद रखना। ऑप्शन ए नोबेल प्राइज किनको मिला था लिटरेचर के लिए, तो बर्ट्रेंड रसल 1950 में मिला था, ऑप्शन ए। ओके, अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 26। 26 में क्वेश्चन देखिए, आंसर लगाओ इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या होगा, जल्दी से जल्दी आंसर दो। यहां पर बात हो रही है क्या, I was waiting dash her on the platform की बात हो रही है, और यहां पर पूछा जाए चूज द करेक्ट प्रीपोजिशन। अब बताओ यहां पर कौन से प्रीपोजिशन आपका करेक्ट, देखो वेटिंग के बाद हमेशा आपका क्या होगा, फॉर हर हो जाएगा। फिलहाल इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर ऑप्शन बी होगा। अब देखिए 27 नंबर क्वेश्चन ये आपके एग्जाम में पूछा जाएगा, तो सभी बच्चे ध्यान से प्रश्न समझिए। बात हो रही क्या, डैश गॉड ब्लेस you की बात हो रही है, यहां पर पूछा जाए चूज द करेक्ट ऑप्शन। बताओ यहां पर कैन लगेगा या मे लगेगा या शुड लगेगा या मस्ट। अब देखते हैं कौन कौन बच्चे इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर देते हैं, जल्दी जल्दी आंसर लगाओ सभी बच्चे आंसर दीजिए। 26 का रिया कुमारी बिल्कुल गलत आंसर दे रहे, और आज के बाद रिया बिल्कुल भी सही आंसर देना, क्यों इसका हम ट्रिक बताऊंगा, लेकिन ट्रिक को याद रखना। चलिए ध्यान से क्वेश्चन समझिए, अब आंसर लगाओ इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या होगा। बहुत ही सुंदर सभी बच्चे का आंसर है। चलिए ऋचा कुमारी जल्दी जल्दी आंसर लगाओ। यहाँ पर देखो डैश गॉड ब्लेस you की बात हो रही है, कैन लगेगा, मे लगेगा, या शुड लगेगा, मस्ट। और इस टाइप के एग्जाम में आपको 3 से 5 नंबर के क्वेश्चन ऑक्सिलरी वर्ब से पूछे जाते हैं, तो सभी बच्चे को कमाल करना है। जल्दी से जल्दी आंसर लगाओ इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या होगा। और सभी बच्चे आज के सेशन में कमाल कर रहे हैं, और यहाँ पर देखिए बहुत बढ़िया, सभी बच्चे का बहुत सुंदर आ रहा है सभी का आंसर। चलिए स्वाति राजन का गलत आ रहा है, 27 का आंसर दो, डी कैसे हो जाएगा। देखो आपको मैं एक ट्रिक बताता हूं, ध्यान दीजिएगा, आपको मैं एक ट्रिक बताता हूं, उस ट्रिक को सिर्फ और सिर्फ फॉलो कीजिए, एकदम गलत आंसर होगा ही नहीं इस टाइप का। जब भी बात हो, देखो जब बात हो रही है डैश गॉड ब्लेस you की बात हो रही है, तो यहां पर आपको होगा मे गॉड ब्लेस you. बोलोगे इसे यहां पर मे ही क्या हुआ, हम आपको एक ट्रिक देता हूं। यहां पर आपको कुछ दिख रहा है, इसको कहते हैं एक्सक्लेमेशन मार्क। जब भी आपको क्वेश्चन में ये दिखे एक्सक्लेमेशन मार्क, वहां पर आप लोग मे लगा दीजिएगा, एग्जाम में आप लोगों का एक नंबर बन जाएगा, क्योंकि इससे ज्यादा हाई लेवल क्वेश्चन एग्जाम में ट्वेल्थ में नहीं पूछा जाता, याद रखना। तो यहाँ पर फिलहाल हो जाएगा मे गॉड ब्लेस you. अब जैसे आपको एग्जाम में इस टाइप का भी क्वेश्चन पूछा जाता है डैश आई कम इन, जैसे होता है मे आई कम इन, अगर किसी से परमिशन लेते हैं तो वैसे कंडीशन में भी आप लोग क्या यूज करोगे, मे का ही यूज करेंगे। जैसे आप लोग may I come in sir madam होता है ना, वही। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, 28 की बात करें, यहाँ पर बात तो dash I use your phone. अब मान लो किसी का फोन अगर यूज करने के लिए उसको क्या करो, परमिशन ही लोगे, ये थोड़ी बोलोगे हमको फोन दो यूज करना है, उसको आदेश दोगे बिल्कुल भी नहीं दोगे, कमांड नहीं देना है, उससे क्या करोगे, उससे परमिशन लोगे, और जब भी परमिशन लोगे वहां पर भी आपको मे का यूज, जैसे मे आई कम इन अभी जस्ट हमने बताया परमिशन ले रहे हैं, यहां पर भी परमिशन ले रहे हैं, तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है और सभी बच्चे का बिल्कुल ही गजब का आंसर आ रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, 29 नंबर प्रश्न है। अब देखिए, अब इस क्वेश्चन का सभी बच्चे का आंसर सही आना चाहिए। देखिए बात हो रही है dash you be always happy की बात हो रही है। अब बताओ यहां पर बात हो रही है चूज the correct option, बताओ यहां पर कैन लगेगा, मे लगेगा या शुड लगेगा या मस्ट लगेगा। अब जल्दी से जल्दी आंसर दो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा। प्रश्न का लेवल देखिए, प्रश्न का लेवल देखिए किस लेवल का आखिर आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे जाएंगे। देख रहे हो किस लेवल का क्वेश्चन पूछा जा रहा है, डैश you be always happy. अब इस क्वेश्चन का सभी बच्चे का आंसर आना चाहिए। होता ना जिसमें उबाल हो ऐसा खून चाहिए, जीत के खातिर ऐसा जुनून चाहिए, ये आसमां भी आएगा जमीन पर, बस इरादों में गूंज होनी चाहिए और एग्जाम का जुनून होना चाहिए। और सभी बच्चे के अंदर जुनून है। अब आंसर दो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। यहां पर कैन लगेगा या मे लगेगा या शुड लगेगा या मस्ट लगेगा। सबका करेक्ट आंसर आना चाहिए, क्योंकि अभी जस्ट ऊपर हमने कॉन्सेप्ट बताया इसे एक दो क्वेश्चन पहले, है ना, एक क्वेश्चन पहले बताया। जल्दी जल्दी यहां पर देखिए आपको हमने आ, ये जो क्वेश्चन बताया 27 नंबर क्वेश्चन हमने आपको ट्रिक बताया था। अब देखिए 29 में क्वेश्चन पूछा गया और बिल्कुल करेक्ट आंसर दिए सभी बच्चे ने, तो है ना कर दिया है कमाल। में लगेगा, क्यों? हमने आपको जस्ट आपको एक ट्रिक बताया था, जब भी क्या हो एक्सक्लेमेशन मार्क्स दिखे आपको कौन से ऑक्सिलरी वर्ब यूज करना है, मे का ही यूज करना है। तो जो भी बच्चे ऑप्शन इसका बी चूज किए बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है, कतई जहर आंसर दे रहे हो। अगले क्वेश्चन की बात करें 30 नंबर प्रश्न देखिए, ये भी देखिए बात हो रही है if it dash rain की बात हो रही है and we shall not go out की बात हो रही है, और यहां पर पूछा जा रहा है चूज the correct option. अब बताओ कौन से ऑप्शन करेक्ट होगा। यहां पर देखो we shall से पता चल गया ये आपका सिंपल फ्यूचर का स्ट्रक्चर यूज हो रहा है, है ना। सिंपल फ्यूचर का स्ट्रक्चर क्या होता है, सब्जेक्ट प्लस सेल या विल होता है ना, प्लस we one ये होता है। हमने बोला क्या जब भी एक साइड ये यूज हो आपको एक स्ट्रक्चर यूज करना, सब्जेक्ट प्लस we one या वी फाइव प्लस ऑब्जेक्ट वाले ऑप्शन चूज करना। अब देखो इतना हमने आपको हिंट दे दिया, अब इतना हिंट के साथ ही आप लोग देखिए रेन वर्ब है, ये आपका क्या हो जाएगा, फिलहाल रेन्स हो जाएगा। ऑप्शन की बात की जाए तो यहाँ पर ऑप्शन सी होगा, if it rains and we shall not go out. जो भी बच्चे सी लगा दिए बिल्कुल सही है। आपको इस ट्रिक को फॉलो करना है, एक अगर आपका फ्यूचर में रहेगा तो दूसरा आपको प्रेजेंट वाले ऑप्शन चूज करना। सी वाले बच्चे कमाल कर दिए। चलिए 31 नंबर क्वेश्चन देखिए बात हो रही क्या, सी डैश जो है मी लॉन्ग अगो। अब देखिए सी डैश जो है मी लॉन्ग अगो, यहां पर बात हो रही मीट जो आपका वर्ब दिया गया है। अब बताओ इसमें कौन से ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। यहां पर बात हो रही चूज the correct option. अब बताओ कौन से ऑप्शन करेक्ट होगा, आपके पास चार ऑप्शन यहां पर दिया जा रहा है। अब आंसर लगाओ इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या होगा। चलिए आंसर दीजिए, जल्दी जल्दी आंसर लगाओ। बोलोगे सर जी यहां पर अगर बात करें आपको इसमें क्या ट्रिक लगाना, देखो अगो जब भी अगर किसकी बात हो, अगर अगो मिले, जब भी सेंटेंस में अगो मिले तो आपको क्या करना, सिर्फ आपको सब्जेक्ट प्लस we to का ऑप्शन चूज करना है, यानी आपको पास्ट वाले ऑप्शन की ओर चलना है। पास्ट वाले ऑप्शन अगर इतना माइंड में अगर क्लिक किया तो मीट जो है इसका मीट जो है इसका we to आपका मेट हो जाएगा।
मेट, एम ई टी हो जाएगा, जो कि ऑप्शन क्या होगा, मेट बी इसका करेक्ट आंसर है। और जो भी बच्चे बी चूज कर रहे हैं बहुत बढ़िया आंसर दे रहे हो लगातार। मीट का मीट जो है इसका बी टू मीटेड बिल्कुल नहीं होता, ये वर्ब फॉर्म ही गलत दिया गया है, ऑप्शन बी होगा सही उत्तर। ओके, बहुत बढ़िया आंसर दे रहे हो, लगातार मेहनत कीजिए, डेली क्लास कीजिएगा, तैयारी का लेवल ओपी हो जाएगा एकदम जबरदस्त। देखिए बात हो रही ही डैश जो है नाउ की बात हो रही है। अब बताओ यहां पर कौन से ऑप्शन करेक्ट होगा, is writing या आर वेटिंग या आर राइटिंग या will writing. चलिए आंसर लगाओ इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या होगा। चलिए देखिए बात हो रही राइट जो वर्ब दिया गया, अब देखो यहां पर ट्रिक फॉर, देखो English में अगर आप लोग चाहते हो ऑब्जेक्टिव में एकदम पूरा में पूरा सही करना, यानी 60 ऑब्जेक्टिव एग्जाम में आपको दिए जाएंगे, अगर आप लोग चाहते हो 60 में एकदम 50 में 50 आप लोग करेक्ट करना चाहते हो तो ट्रिक को फॉलो करना होगा। जब तक आप लोग ट्रिक नहीं फॉलो करोगे एग्जाम में गड़बड़ा जाओगे। जब ट्रिक को फॉलो करोगे आप लोगों का क्वेश्चन थोड़ा अगर चेंज भी कर देगा फिर भी करेक्ट करोगे। क्यों? आप देखो यहां पर आपको देखना नाउ, जब भी सेंटेंस में नाउ देखिए, ध्यान दीजिए समझने का कोशिश, जब भी सेंटेंस में नाउ देखिए आपको कौन से आपको स्ट्रक्चर यूज करना, सब्जेक्ट प्लस, ये आप लोग कॉपी कलम निकाल के इसको सब नोट कर लीजिए एग्जाम में अगर कमाल करना है तो, ठीक है। आपको सब्जेक्ट यानी प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस का स्ट्रक्चर यूज करना है, यानी subject plus is am are plus V four plus object, ये आपको स्ट्रक्चर यूज करना जब भी सेंटेंस में आपको दिखे नाउ, है ना। नाउ देखिए आपको कौन सा स्ट्रक्चर चल रहा, subject plus is am are plus V four यानी प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस। अब देखो, अब ऑप्शन ढूंढो, यहां तक अगर आपको कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आप लोग तुरंत आंसर चूज कर लोगे ऑप्शन नंबर ए। चूज करोगे कि नहीं करोगे, क्योंकि हमने जस्ट हमने आपको कॉन्सेप्ट बताया, ये आपको कंटिन्यूअस का स्ट्रक्चर चूज करना, यानी यहां पर हो जाएगा ही is writing, क्या हो जाएगा W R I T I N G, writing ना हो जाएगा, ऑप्शन इसका करेक्ट। एकदम ट्रिक को फॉलो कीजिए, एग्जाम में आप लोग कमाल करके आओगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, if she comes I dash. अब देखो, चलो अभी जस्ट हमने इससे पहले जो है दो क्वेश्चन बता चुका हूं, इस टाइप का ट्रिक का क्वेश्चन है, और एग्जाम में आप लोग पिछले साल का क्वेश्चन पेपर उठा कर देख लीजिए, और आपका सेंटअप में भी इस टाइप का क्वेश्चन पूछा गया था और एनुअल में भी पूछा गया था। एक से दो नंबर आपको यहां से कोई नहीं कट करेगा, लेकिन आंसर लगाओ इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या होगा। प्रश्न देखिए, बात हो रही if she comes, देखो नजर के सामने दिखा सी कम्स से पता चल गया, आप सभी छात्र को सी कम से पता चल गया, subject plus V five plus object, यानी आपको सिंपल प्रेजेंट में दिख रहा है, तो दूसरा क्या होगा, सिंपल फ्यूचर। अब देखो इतना माइंड में क्लिक हो गया तो आंसर अगर बात करें या तो will go वाले ऑप्शन चूज करना, या अगर विल के जगह आपको अगर आई के साथ शैल गो भी मिले वो भी चलेगा, दोनों में से कोई भी ऑप्शन चूज करोगे। फिलहाल इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर सेल नहीं है, यहाँ will go दिया गया है, तो ऑप्शन जो जो बच्चे सी चूज किए बिल्कुल सही जवाब है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। क्वेश्चन में देखिए थर्टी फोर, थर्टी फोर की अगर बात करते हैं, यहाँ पर बात हो रही क्या, ही लव्ड मी की बात हो रही है, और यहाँ पर पेसिव वॉइस पूछा जा रहा है। जस्ट हमने कॉन्सेप्ट है, जब भी अगर आपको लव्ड we to लगे तो वाज या वे लगे, अकॉर्डिंग आपका सब्जेक्ट है, तो आई के साथ वाज हो गया, लव्ड का लव्ड ही होगा, पेसिव वॉइस में बाय लगता है, ही जो सब्जेक्ट है ये चेंज होता आपका ही में, ऑप्शन डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 35 है। यहाँ पर प्रश्न देखिए पूछा जा रहा है क्या, I read a book की बात हो रही है और यहाँ पर पूछा जा रहा है चूज the correct जो है पैसिव वॉइस। काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है डियर स्टूडेंट। अब आंसर लगाओ इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। तो बोलोगे सर जी यहाँ पर करेक्ट आंसर की अगर बात की जाए, आंसर देखो पैसिव वॉइस ही तो बनाना है, ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बना दीजिए। तो देखो ए बुक ए बुक हो गया, नन ऑफ these है तो फिलहाल इसको हटा ही दो, नन ऑफ these को भी हटा देते, साइड कर देते। अब देखो यहां पर अगर बात करें रीड है, अगर आपको सब्जेक्ट दो, जो आपका सेंटेंस अगर सब्जेक्ट प्लस we one या वी फाइव प्लस ऑब्जेक्ट इस फॉर्म में रहे और अगर इसका पैसिव वॉइस बनाएंगे तो ये क्या होगा, ऑब्जेक्ट प्लस क्या लगेगा, या तो इज लगेगा या तो एम लगेगा या तो आर लगेगा। एंड उसके बाद क्या होगा, उसके बाद V three plus by plus आपका जो ऑब्जेक्ट जो था वो सब्जेक्ट बन गया, यानी सब्जेक्ट वाले, ठीक है, ऑप्शन देखना है। अब देखो यानी जो ऑब्जेक्ट था वो सब, उसको सब्जेक्ट बना देना, जो सब्जेक्ट था उसको ऑब्जेक्ट बना देना। तो फिलहाल अगर बात करें यहाँ ऑब्जेक्ट ये बुक है तो ये बुक हो गया, और ये बुक के साथ क्या लगेगा, आर लगेगा नहीं लगेगा, वाज लगेगा नहीं लगेगा, इज लगेगा। यहाँ अगर इतना देख रहे हैं तो बोलोगे सर ये ऑप्शन सी होगा, लेकिन पूरा देख लेना, रीड का रीड होता है, पैसिव वॉइस में बाय लगेगा और आई जो है ये चेंज हो गया आपका मी में। और जो भी बच्चे ऑप्शन इसका सी चूज किए बहुत बढ़िया आंसर दे रहे हो, वेरी नाइस। तो फिलहाल इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, क्या होगा, I read a book, इसका पैसिव होगा a book is read by me. Okay, next question की बात कर लेते हैं, 36 नंबर क्वेश्चन देखिए। अब देखिए, अब देखो आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही उत्तर, वॉल्यूम कम। चलिए आंसर लगाओ 36 में क्वेश्चन देखिए बात हो रही क्या, Indian civilization and culture is written by dash. काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब आंसर लगाओ इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा, इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर जो है ये किनके द्वारा जो है लिखा गया है, डॉक्टर जाकिर हुसैन या महात्मा गांधी या आर के नारायण या नन ऑफ this की बात हो रही है। अब जल्दी से जल्दी आंसर लगाओ इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। और इस वीडियो को लाइक नहीं की तो लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर जरूर कीजिएगा, आपका जो भी दोस्त हो, यार हो, रिश्तेदार हो, उन तक यह वीडियो जरूर पहुंचा देना। और बहुत बढ़िया सभी बच्चे का 36 का आंसर ऑप्शन बी आ रहा है, बिल्कुल सही उत्तर है। इंडियन सिविलाइजेशन कल्चर के लेखक महात्मा गांधी जी हैं, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, 37 नंबर क्वेश्चन है, प्रश्न पूछा जा रहा है क्या, dash is a short story की बात हो रही है और यहां पर बताना करेक्ट ऑप्शन क्या होगा। अब देखो शॉर्ट स्टोरी कौन है, the earth है या the artist होगा या ए पिंच ऑफ स्नफ होगा या नन ऑफ this की बात हो रही है। तो आपको पता होना चाहिए शॉर्ट स्टोरी जो है ये आपका the artist है। The artist क्या है, ये आपका शॉर्ट स्टोरी है। ओके, अच्छी तरह से याद रखना, एग्जाम में प्रश्न पूछा जा रहा है और the artist के लेखक है सिग्गेन्योय जी, याद रखना। अगले क्वेश्चन की बात की I can help you होता है ना, पूछते हैं किसी को कि I can help you. अब बताओ इसका पैसिव वॉइस क्या होगा, चलिए जल्दी जल्दी आंसर लगाओ। इसका पैसिव वॉइस हो जाएगा you can be help by me हो जाएगा ऑप्शन बी। अब बोलोगे सही आपने तो क्वेश्चन देखा फटाक से आंसर, बिल्कुल। अब जैसे आपका केन रहेगा वो आंसर किस में जाएगा, केन बी वाले ऑप्शन चूज करना। यहां से अगर देखते हैं बस इतना सा हमने ट्रिक लगाया, एग्जाम में आपको देखो ध्यान दीजिए, अगर कोई भी ऑक्सिलरी वर्ब हो आपको सिंपली क्या करना है, ऑक्सिलरी वर्ब प्लस बी वाले ऑप्शन चूज करना है। मतलब can, could, may, would, should, may, might, ये सारे आपका क्या ऑक्सिलरी वर्ब है। और कुछ भी रहे उसके बाद सिंपली आपको पैसिव वॉइस अगर बनाना है तो सिर्फ बी लगाना है, बस आपको ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट जो चेंज करते वो करना है, वो आंसर हो जाएगा। तो फिलहाल ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है, क्योंकि यू का यू हो गया, कैन का कैन भी हो जाएगा, हेल्प का हेल्प हो गया, पैसिव वॉइस में बाय लगता है, और आई जो है ये आपका चेंज हो गया मी में, और जो भी बच्चे बी चूज किए बिल्कुल करेक्ट आंसर है। चलिए अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। थर्टी नाइन नंबर प्रश्न है, मिस्टर सिन्हा की बात हो रही है। अब यहाँ पर नेक्स्ट मंथ, हमने आपको बताया था जब भी नेक्स्ट मंथ हो, नेक्स्ट वीक हो, आपको वो कौन से ऑप्शन चूज करना है, सिंपल प्रेजेंट का, यानी सब्जेक्ट प्लस we one या वी फाइव प्लस और ये वाले ऑप्शन चूज कर, we one या वी फाइव लगेगा। अब देखो यहां से आपको पता चल गया रिटायर का वी फाइव क्या होता है, रिटायर्स हो जाएगा, ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन के बाद फोर्टीन नंबर प्रश्न है, did you dash Ram. अब देखो डिड, आपको एक जैसे क्वेश्चन देखो डिड दिख रहा है, डू मिले, डज मिले या डिड मिले, do does did कुछ भी मिले, आपको क्या करना है, इसके बाद कौन से ऑप्शन चूज करना है, इसके बाद हमेशा do does did के बाद हमेशा we one लगता है। यहां से आपको पता चल गया यहां पर क्या हुआ, did you see Ram, क्या हो जाएगा सी। क्यों, हमने आपको बताया, क्या आपको पता होगा कि do does did के बाद हमेशा क्या लगता है, we one लगता है, तो यहां से ऑप्शन इसका सही उत्तर है। ओके, बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं हो रहा, एग्जाम में कमाल करके आना है। ओके चलिए बहुत बढ़िया सभी बच्चे आंसर लगा रहे हैं। अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्टी वन, इकतालीसवें क्वेश्चन है, रॉबर्ट ब्रॉक जी की बात हो रही है, इनका जन्म हुआ था, Robert Brock was born in dash की बात हो रही है, तो रॉबर्ट ब्रॉक जी का जन्म हुआ था अठारह सौ सतासी में, यानी 1887 हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन की बात करें, इनकी मृत्यु कब हुई, रॉबर्ट ब्रॉक जी जो है, रॉबर्ट ब्रॉक जी की मृत्यु डाइड की बात हो रही है, और इनकी जो मृत्यु हुई थी 1915 में हुई थी, यानी 1915 में हुई थी। अच्छी तरह से याद रखना, जन्म अठारह सौ सतासी, मृत्यु 1915, दोनों याद रखना। एग्जाम में ये क्वेश्चन जो एक क्वेश्चन पूछा जाएगा, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। फोर्टी थ्री, फोर्टी, फोर्टी थ्री में प्रश्न है क्या, we are taught grammar by mister Sinha की बात हो रही है। अब यहाँ पर एक्टिव वॉइस, देखिए बात हो रही है we are taught grammar by mister Sinha. अब बताओ इसका एक्टिव वॉइस क्या होगा, आपके पास चार ऑप्शन है पर दिया जा रहा है, तो क्वेश्चन देखते के साथ आप लोग आंसर लगा दोगे ऑप्शन नंबर ए। क्यों, या तो आप लोग देखो ऑप्शन से चूज कर सकते हो क्वेश्चन, या आप लोग क्वेश्चन को तोड़ सके ऑप्शन। तो सिंपल देखो ऑब्जेक्ट क्या है, मिस्टर सिन्हा, मिस्टर सिन्हा हो जाएगा। अगर वो is M R लगा रहे तो इसको अगर हम एक्टिव वॉइस बनाएंगे तो ये वी फाइव रहेगा, तभी तो टूटता है is M R में, यानी जो आपका टीचर टॉट है इसका क्या होगा, टीचर्स हो जाएगा, क्योंकि वी फाइव आपको चूज करना है। अब देखो वी जो है ये आपका चेंज हो गया अस में, और ये जो ग्रामर भैया है उसको ग्रामर ही रहने देना है, नो चेंज, ऑप्शन ए। जो जो बच्चे ऑप्शन ए चूज किए बहुत बढ़िया आंसर दे रहे हो, very good. Okay next question की बात कर लेते हैं, 44 नंबर प्रश्न। देखिए यहां पर बात हो रही है क्या, I dash, देखिए I dash जो है हेयर सिंस मॉर्निंग की बात हो रही है और यहाँ पर पूछा जा रहा है choose the correct tense form. काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और ये लगातार आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं। अब इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर देखो, हमने आपको बताया था जब भी सिंस हो या फॉर हो आपको क्या करना है, बिन वाले ऑप्शन होगा, ये तो आपका फिक्स हो गया बिन। अब यहाँ सभी अगर ऑप्शन अगर देखें तो एक ऑप्शन दो ऑप्शन चूज कर सभी आपको दिख रहा है बिन वाले कौन कौन ऑप्शन दिख रहा है, दो ही ऑप्शन चूज दिख रहा है, एक ये दिख रहा है, एक ये दिख रहा है, बाकी आपको दिख रहा है नहीं दिख रहा है। यहां से आपको पता चल गया कौन ऑप्शन होगा। एक देखो जब भी क्वेश्चन दिखे आपको एकदम दिमाग लगाना है, क्यों? यहां से आपको दो ऑप्शन हमने काटने का तरीका बता दिया, क्वेश्चन एकदम एग्जाम में फटाफट काटना है, ठीक है, ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत ही नहीं। जब भी सेंटेंस में सिंस या फॉर दिखे, सिंस या फॉर दिखे, आपको क्या करना है, बिन वाले ऑप्शन चूज करना, या तो हैज बीन होगा, या तो have been होगा, या तो हैड बीन होगा, लेकिन अकॉर्डिंग आपका सब्जेक्ट। तो यहां देखो आई के साथ क्या होगा, I have been. यहां पर देखो प्रेजेंट क्यों होगा, क्योंकि मॉर्निंग की बात हो रही है, तो ये आपका प्रेजेंट में चल जाएगा, नहीं कि पास्ट वाले ऑप्शन यहां पर बिल्कुल नहीं चूज करना। तो फिलहाल ऑप्शन क्या होगा, बी, क्योंकि क्या हो जाएगा, I have been waiting here since morning. Okay, option B इसका करेक्ट आंसर है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 45। अब देखिए बात हो रही है क्या, I dash interested in metaphysics की बात हो रही है। अब इंटरेस्टेड का मतलब क्या चल रहा है, इंटरेस्टेड या तो ये क्या है, सिंपल सा बात है, we three है। अब लोग इसे आखिर पता कैसे चल गया we three है, ऑप्शन को देखो, ऑप्शन अगर देखते हैं तो यहां से पता चल रहा है कि हाँ, आज बताओ आई के साथ एम और I am, I am के बाद ये we three लगेगा, बिल्कुल नहीं लगेगा। इज एम आर के बाद we four लगता है। यहाँ पर कोई वर्ब भी नहीं, ऑलवेज भी नहीं, ये भी गलत हो गया। यहाँ विल के बाद आप लोग देखिए विल भी है, तो यहाँ will बिन के बाद क्या होगा, we four लगना चाहिए, लेकिन यहाँ पर क्या है, we three है, ये तो ऑप्शन होगा ही नहीं, यानी ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। क्यों, देखो I have, I have always been interested in meta, metaphysics होगा, यानी ऑप्शन बी इसका। आप लोग इसे ये किस फॉर्म, ये आपका पैसिव फॉर्म में क्वेश्चन पूछा गया, आपको हम बता देते हैं। जब भी आपको क्या मिले, बिन लगा मिले, ठीक है, बिन लगा रहे तो आपको अगर क्वेश्चन अगर हैज बीन से रहे या have been या हैड बीन, ध्यान दीजिए, अगर आपको एक्टिव वॉइस में क्या मिलते, ध्यान इस टाइप का क्वेश्चन पूछा जाएगा, अगर है हैज बीन हो, सॉरी हैज हो, हैव हो या हैड हो, अगर इसका अगर पैसिव बनाते तो आपको क्या लगता है, चेंज होता है ना बीन में, उसके बाद क्या लगता है, we three लगता है, वही ये क्वेश्चन है, ठीक है। लेकिन आपको क्वेश्चन को पकड़ना पड़ेगा आखिर ये क्वेश्चन किस फॉर्म में दिया गया है, ठीक है। तो यहां समझ में आ गया, जब भी बीन लगा we three रहे तो आपको याद रखना पैसिव फॉर्म में क्वेश्चन है, और we three से पहले आपको या तो हैज बीन होगा, या तो have been, या तो हैड बीन। ओके, तो यहां पर फिलहाल ऑप्शन बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा अकॉर्डिंग आपका क्वेश्चन का, ठीक है। तो जो जो बच्चे इसका क्या लगा बी लगा दे, बिल्कुल सही है, ठीक है। बहुत सुंदर, सभी बच्चे आज के सेशन में कमाल कर रहे हैं। हम आपको देख रहे हो कितना कॉन्सेप्ट दे रहे हैं एक क्वेश्चन में, आप लोग देख सकते हो नजर के सामने कितना ज्यादा जो है हम समझा रहे हैं। जो जिनको कुछ भी अगर नॉलेज नहीं भी होगा, अगर ध्यानपूर्वक क्लास करेंगे तो उनका तैयारी का लेवल जबरदस्त होगा, ठीक है। तो यहाँ पर फिलहाल ऑप्शन बी बिल्कुल सही उत्तर होगा, I have always been interested in metaphysics. अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 46। 46 नंबर क्वेश्चन है क्या, He said comma inverted comma I have got a toothache की बात हो रही है, और यहाँ पर जो है बात हो रही है choose the correct indirect narration. अब बताना इनडायरेक्ट नरेशन क्या होगा। आपके पास चार ऑप्शन दिख रहा है तो सिंपल सा बात है, क्वेश्चन दिखा और आंसर मार दोगे ऑप्शन सी। बोलोगे सर कैसे ऑप्शन सी हो? अगर गौर से देखो, अगर सेड के बाद ऑब्जेक्ट नहीं रहे तो उसको नो चेंज, और कोमा इन्वर्टेड कोमा का मतलब डैट होता है, आई जो सब्जेक्ट है उसके अकॉर्डिंग चेंज होता है तो ही का ही होगा। और जब भी आपको एक तरीके देखो शॉर्टकट अगर आपको आंसर चूज करना है मेरी तरह, देखो हैज मिले हैव मिले, ये आपका जब चेंज होगा अगर आपको इनडायरेक्ट नरेशन में, ये आपको हैड में हो जाएगा। तो यहाँ से पता चल गया हैड होगा, गॉट का गॉट है, टूथिंग, सिंपल सा है ऑप्शन सी। अब बोलोगे सर इतने सारे ऑप्शन को हम कट कैसे करेंगे? सिंपल सा देखो, जब भी आपको हैव दिखा, जाहिर सी बात है वो चेंज होगा हैड में। यहाँ देखो हैड है नहीं है, यहाँ है नहीं है, हैड कहाँ दिख रहा है? ऑप्शन सी में दिख रहा है। इस तरह आप लोग क्वेश्चन देखते एक साथ जो है बिल्कुल करेक्ट आंसर आप लोग चूज कर सकते हो। बात आ रही समझ में? चलिए बहुत बढ़िया, इस वीडियो को शेयर कीजिए और जो जो बच्चे अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए, बहुत सारे बच्चे अभी तक लाइक किए नहीं, ग्रामर भी मजबूत हो जाएगा। जो जो बच्चे का ग्रामर भी अगर वीक है उनके लिए हम ग्रामर स्पेशली भी जो है प्रैक्टिस क्लास लाएंगे। तो जो जो बच्चे चैनल से नहीं जो चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन अलाउ कर लीजिए, क्योंकि अगर देखिए एक दिन आपका हिंदी का क्लास होता है तो एक दिन आपका इंग्लिश का क्लास होगा, ठीक है। और अगले मंथ से जो है हम जैसे आपका अगस्त या सितंबर से, एक सितंबर से जो है थोड़ा क्लास का जो ड्यूरेशन है एक घंटा दो घंटा ऐसे लगातार क्लास लेंगे, ठीक है, क्योंकि अगले मंथ से अपन जो है शुरू करने वाले और ज़्यादा क्लास लेंगे, ठीक है। तो जितना हो सके आप लोग प्रैक्टिस जो है पढ़ाई करने के प्रति जो थोड़ा सा रुचि ज़रूर जगाइए तभी, क्योंकि आपके पास समय बिल्कुल भी कम है। और ज़्यादा से ज़्यादा आपको क्वेश्चन को प्रैक्टिस करना, रिवीजन करना, और ये क्वेश्चन को जो भी हम क्वेश्चन बताओ उसको दो बार भी ज़रूर देख लीजिएगा। इससे जो है आपको क्या होगा, मेन कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो जाएगा। आप अगर एक सेट अगर जो हम अभी प्रोवाइड कर रहा हूँ ये आपका पूरे एग्जाम बेस्ड सेट है, जो आपका एग्जाम है जिस लेवल का क्वेश्चन पूछा जाएगा उस लेवल का क्वेश्चन आपके आज हम आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ। इससे क्या होगा, हर एक टाइप का क्वेश्चन हम बता रहा हूँ। इससे पता चल गया कि आप सभी स्टूडेंट की जो तैयारी का लेवल है वह कितना लेवल है, आपको पता चल रहा है। इसलिए बताता हूँ डेली क्लास किया कीजिए, नोटिफिकेशन अलाउ करके रख लीजिए ताकि क्लास जैसे शुरू आपको क्लास में जुड़ना। कोई भी वीडियो देख रहे हो, ध्यान दीजिएगा, आप कोई भी वीडियो देख रहे हो आपको सभी छोड़कर नौ बजे जैसे मेरा क्लास शुरू आपको उसमें क्लास में ज्वाइन होना चाहिए, कुछ भी हो क्लास में जुड़ना जरूरी है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, my brother did not dash her की बात हो रही है और यहाँ पर पूछा जा रहा है क्या, चूज the correct option की बात हो रही है। तो यहाँ पर क्या हुआ, do not does not did not के बाद हमेशा we one लगता है, तो यहाँ पर चूज हो जाएगा, जो कि ऑप्शन यहाँ पर क्या हो जाएगा, सी इसका करेक्ट आंसर है। ओके, फिजिक्स का सेवन पी एम से क्लास होगा, ठीक है।
फिलहाल फिजिक्स का भी क्लास नहीं ले रहे, हमने आपको बताया एक सितंबर से आपका फिजिक्स का जो क्लास है ऑल सब्जेक्ट का क्लास अपन शुरू करेंगे। एक सेवन पी एम में क्लास होगा, एक आपका नाइन पी एम में क्लास होगा और एक क्लास आपका जो बिहार BSEB जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप लोग उस चैनल को जाकर जो है सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा, ठीक है। आपको चैनल के अंदर जाओगे तो वहाँ पर मिल जाएगा, उस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि वहाँ पर एट पी एम में भी एक क्लास है, तीन तीन क्लास लेंगे एंड सुबह भी आपका क्लास चलेगा, वो हम आपको शेड्यूल बता देंगे, तो सभी बच्चे सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा। चलिए अब यहाँ पर आंसर दो इस क्वेश्चन का फोर्टी एट का सही जवाब क्या होगा। देखिए बात हो this material is different dash that की बात हो रही है। अब तो डिफरेंट के बाद हमेशा क्या लगेगा पता है, डिफरेंट फ्रॉम होगा। क्या होगा आपका प्रीपोजिशन फ्रॉम यूज होता है, तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर है। ओके, अगला क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें। देखिए बात हो रही ही क्लेम्ड, वह चढ़ गया, डैश the ladder की बात हो रही है। अब कहां चढ़ गया, सीढ़ी पर। अब बताओ, अब यहां पर ऑप्शन की बात करें ऑन the ladder, क्या होगा ऑन the, क्योंकि सीढ़ी पर की बात हो रही है यहाँ पर ऑन हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्टीन नंबर प्रश्न, देखिए बात हो रही क्या, he has been absent dash Monday की बात हो रही है और यहाँ पर बताना है करेक्ट प्रीपोजिशन। अब देखो यहाँ देखो गौर से क्वेश्चन देखो, हैज बीन दिख रहा है। अब जैसे आपको हैज बीन दिखे, हमने जस्ट आपको देखो अगर क्वेश्चन अगर गौर से अगर आप लोग थोड़ा सा एकदम फोकस करके पढ़ोगे तो आप लोग क्वेश्चन के साथ आंसर, हमने अभी जस्ट बताया हैज बीन मिले या have been मिले या आपको हैड बीन मिले, थोड़ा सा हम कल से लिखते जाते समझ समझते चलो, हम तो बोल ही रहा हूँ ना, has been have been had been रहे, और आगे आपको जाकर क्या लगेगा, या तो फॉर लगेगा या तो आपको सिंस लगेगा, ठीक है, या तो आपको क्या लगेगा, या तो फॉर लगेगा या तो आपको सिंस लगेगा, लेकिन किसके अकॉर्डिंग, ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। यहाँ पर मंडे है, बताओ मंडे संडे ट्यूसडे इसके लिए क्या हो, ये निश्चिंत समय हो गया, मंडे दिन हो गया, संडे, इसके लिए आपको सिंस लगेगा, यानी he has been absent since Monday, option A इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। हमने यहाँ पर आपको एक ट्रिक बताया हूँ, बोलोगे क्या सही, यहाँ से आपको has been have been had been लगे, या तो आपको फॉर लगेगा या तो सिंस लगेगा। इतना अगर माइंड में आता तो यहाँ पर देखो ऑप्शन को एकदम काट ही दो, एक ऑप्शन देखो, दो ऑप्शन तो आपको कटा, यही दो ए बी दिख रहा है, सी डी तो होगा ही नहीं। इस तरह आपको काटना है एग्जाम में ऑप्शन। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, 51 में प्रश्न है। अब यहाँ पर देखो बात हो रही चूज the correct sentence. अब बताओ कौन सा सेंटेंस आपका करेक्ट होगा, तो यहाँ पर अगर बात करें I have a नहीं होता है, I have homework to do होता है, ये आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन क्या होगा, बी इसका सही उत्तर है। तो सिर्फ करेक्ट चूज करना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें 52, यहाँ पर बात हो रही है करेक्ट सेंटेंस। सेंटेंस देखो क्या क्या गलती है। अब देखो कभी भी जो श्योर है ये आपका क्या होता है, श्योर यूज नहीं होता, यहाँ पर आपका वो यूज होता है श्योरली, तो बाकी सब जगह श्योर दिख रहा है, यहाँ से ऑप्शन सारा गलत है, आपको ऑप्शन क्या होगा डी बिल्कुल सही उत्तर है। श्योर जो है ये आपका क्या होता है, श्योरली होता है, ना कि श्योर होता है, ठीक है। क्योंकि आप लोग देखो बहुत बार एग्जाम में इस टाइप का दो नंबर का क्वेश्चन पूछा जाता है, तो यानी क्या होगा, that was surely mistake होगा, ठीक है। ये बिल्कुल करेक्ट सेंटेंस है, बाकी सभी क्या है यहाँ पर फिलहाल गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, आपके एग्जाम में साठ Objective Question पूछे जाएंगे, ठीक है।
अगले क्वेश्चन की बात करें 54 नंबर प्रश्न है, you dash not go to attend the meeting की बात, और यहाँ पर बताना है करेक्ट ऑप्शन क्या होगा। अब बताओ करेक्ट ऑप्शन की बात की जा रही है तो देखो नीड है, अगर जब भी अगर बात करें यहाँ पर बात है you dash, you dash है तो you need, क्या हो जाएगा, you need not go to attend the meeting. अब जैसे किसी को अटेंड करने की मीटिंग नहीं है, नीड not, option क्या हो जाएगा 54 का बी। अगले क्वेश्चन बी यहाँ पर सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन 55 है, when Radha dash back and she will sleep, she will sleep है, सिंपल फ्यूचर है, simple present comes, option B. बस क्वेश्चन देखो और आंसर लगाओ, जल्दी जल्दी करते हैं, बस कम ही क्वेश्चन बच रहा है, ठीक है। क्वेश्चन में देखिए 55 है, she is dash most beautiful girl. अब देखो मोस्ट की बात हो रही है, बताओ कौन से ऑप्शन से होगा, मोस्ट है, इससे पहले आपका the most beautiful girl हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर। क्यों? क्योंकि आप देखो जब भी बात हो मोस्ट की बात हो, ठीक है, सुपरलेटिव डिग्री से पहले आपका द का यूज होता है, याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, क्वेश्चन में 56 है, यहाँ पर बात हो रही my sister dash a dress for her birthday last week. अब देखो एकदम थोड़ा सा ट्रिक, लास्ट वीक हो, लास्ट डे हो या लास्ट कुछ भी हो, है ना, तो लास्ट अगर बात हो रही है सेंटेंस में तो आपको we to की बात, आपको ऑप्शन we to यानी पास्ट वाले ऑप्शन की चूज करना, तो यहां से पता चल गया क्या होगा, बाय बॉट हो जाएगा, यानी my, my sister bought a dress for her birthday, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, 57 नंबर प्रश्न है, कमलेश, ध्यान दीजिएगा, Kamlesh has been dash house for a few days, few days की बात हो रही है और यहाँ पर हैज बीन है। अब देखो has been, have been, had been, इसके बाद हमेशा क्या लगेगा बताओ, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग क्या होगा, we four लगेगा, बिल्कुल रिपेयरिंग हो जाएगा। क्या होगा, Kamlesh has been repairing house for a few days, option B. एकदम ट्रिक को फॉलो, बस तीन ही क्वेश्चन बच रहा है एंड उसके बाद क्लास को एंड करेंगे। चलिए देखो बात है Sita fell there a rickshaw, Sita fail हो रही है, फेल देखो फॉल फेल फॉल होता है ना, देखो फेल के मतलब क्या हो, जैसे सीता, सीता जो है रिक्शा से गिरी, क्या हो गया, फेल हो रही है। अब रिक्शा और सीता के बीच में क्या हो रहा है, एकदम दूरी बन रहा है, ध्यान दीजिएगा प्रश्न ये काफी ज्यादा जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 58 नंबर प्रश्न, ठीक है, और बहुत बार एग्जाम में प्रश्न। अब सीता गिरी किससे, रिक्शा, अब रिक्शा और सीता के बीच क्या हो रहा है, डिस्टेंस बन रहा है, तो यानी यहाँ पर किससे गिर रही है, फ्रॉम रिक्शा हो जाएगा, ठीक है, रिक्शा हो जाएगा, ऑप्शन है, यानी Sita fell from the rickshaw. Okay, next question की बात करें, क्वेश्चन है 59 नंबर प्रश्न, ध्यान दीजिएगा, सीता गिरी किससे, रिक्शा से, तो यहाँ पर आपको जब भी अगर दूरी बनेगा तो वहां पर फ्रॉम यूज होगा, याद रखना एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो फिलहाल क्या होगा सही उत्तर 58 का A, Sita fell from the rickshaw. Next question की बात करें 59 है, you can do it dash जो है, चूज the best option क्या हो जाएगा, तो बोलोगे सर यहाँ पर तो you can do it yourself हो जाएगा, ठीक है, your self option A. अब आखिरी प्रश्न आज का, और इसके बाद आज का पीडीएफ आपको व्हाट्सएप और टेलीग्राम दोनों जगह प्रोवाइड की जाएगी, तो जो जो बच्चे व्हाट्सएप और टेलीग्राम से नहीं जुड़े जरूर ज्वाइन होना, क्योंकि अगर आप लोग व्हाट्सएप से नहीं जुड़ोगे तो हर एक क्लास का नोटिफिकेशन आपको व्हाट्सएप के जरिए भी प्रोवाइड की जाती है, तो व्हाट्सएप में भी जरूर ज्वाइन होना है, ठीक है।
ठीक है, व्हाट्सएप बस अब क्लास एंड ही होने वाला है, सभी बच्चे इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। और हाँ, जैसे आपका क्लास एंड होता है तो आप लोग प्यारा सा कमेंट जरूर कीजिए, क्या कीजिए, ठीक है। बहुत सारे बच्चे कमेंट करते ही नहीं, आपको कमेंट जरूर करना है, एक प्यारा सा कमेंट करने में कोई जाता ही नहीं है, है ना। आपको कमेंट जरूर करना। और डेली क्लास का जो पीडीएफ है आपको Telegram पे मिल जाएगा, ठीक है। Telegram हो या व्हाट्सएप ग्रुप हो, सब जगह आपको दी जाएगी, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और जो जो बच्चे व्हाट्सएप ग्रुप में शामिल होना चाहते हैं उन सभी छात्र के लिए हम व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दे रहा हूँ, और उसमें आपको चैट करने का ऑप्शन नहीं मिलेगा, लेकिन आपको व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन होकर रहना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है, जरूरी है, क्योंकि जैसे क्लास शुरू हो, ध्यान दीजिएगा, जैसे आपको क्लास शुरू हो आपके पास क्या हो नोटिफिकेशन मिले, ठीक है। जैसे आपके आपको क्लास हम शुरू करें आपके पास क्या हो क्लास का नोटिफिकेशन मिले, और सभी बच्चे क्या हो क्लास में एकदम टूट पड़ना है, क्योंकि मेहनत इतनी खामोश और इतनी शिद्दत से करना है कि आपका रिजल्ट जो है आपका शोर मचाना चाहिए। और याद रखना, बहुत सारे बच्चे सोचते ही रहते हैं कि आज क्लास करेंगे कल, ऐसे नहीं, क्योंकि आपको भी पता है सोचने से कहाँ मिलते हैं तमन्नाओं के शहर, इसके लिए चलना भी जरूरी है। मंजिल आप सभी का इंतजार कर रही है, आप मेहनत तो कीजिए, मंजिल आप पर फिदा होने के लिए तैयार है, है ना। देखिए सात नंबर प्रश्न है, चूज the correct spelling की बात हो रही है, और व्हाट्सएप का लिंक भी हमने आपको पिन कर दिया, तो जो जो बच्चे नहीं जुड़े जल्दी जल्दी ज्वाइन हो जाओ, लिंक डिस्क्रिप्शन में, Telegram से जरूर जुड़ना। यहाँ पर बताओ करेक्ट स्पेलिंग क्या होगा, फैमिलीज बिल्कुल सही उत्तर होगा, फैमिलीज होता है F A M I L Y खाता है क्या I S है, फैमिलीज है। ऑप्शन क्या होगा साठ का, ये बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। वीडियो पसंद है लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करना, एक प्यारा सा कमेंट जो है आप लोग कमेंट जरूर किया कीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए करके नोटिफिकेशन अलाउ कर लीजिए, और Telegram से जरूर जो है आज की क्लास का पीडीएफ मिल जाएगा, और व्हाट्सएप पे जैसे क्लास एंड होगा आपको सब जगह पीडीएफ दिया जाएगा। और इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद, और शेयर जरूर करना, ठीक है। और हाँ, अगर हम बात करें सभी विषय का आपको टेस्ट कैसे लगाना, तो वो आपको टेस्ट कैसे लगाना वो हम आपको बता दें। देखो आप सभी छात्र को जो है टेस्ट लगाने के लिए आपको गूगल में चले आना, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। आप सभी छात्र को जो है डेली आपको टेस्ट लगाना है, तभी आपको पता चलेगा कि आप लोगों का जो तैयारी का लेवल है वह क्या है। आपको टेस्ट लगाने के लिए गूगल में आपको सर्च करना है Education Galaxy. ध्यान दीजिए, जितने स्टूडेंट आपको क्या करना है डेली डेली एक घंटा आपको टाइम लगाना है और टेस्ट लगाना जरूरी है। आपको क्या करना है गूगल में टाइप करना लेना है Education Galaxy. जैसे टाइप करोगे सबसे ऊपर आपको वेबसाइट दिख जाएगा, यहाँ पर आपको क्लिक करना। अब जैसे क्लिक करोगे कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा और बिहार बोर्ड से हर एक अपडेट आपको यहाँ लेटेस्ट अपडेट्स में देखने के लिए मिलेगा। एंड उसके बाद अगर हम आगे बात करें, अगर आपको सभी विषय की तैयारी करना है तो आपको थोड़ा सा नीचे जब आप लोग आओगे आपके सामने सबसे ऊपर ही देख लीजिए, यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। जो भी सब्जेक्ट साइंस की तैयारी करना है तो यहाँ पर देखिए साइंस वाले साइंस में कॉमर्स सभी स्ट्रीम का हिंदी English सेम ही होता है, तो कहीं पर भी आप लोग क्लिक कर लीजिएगा। अब जैसे क्लिक करोगे आपके सामने सभी विषय खुल के आ जाएगा। हिंदी की तैयारी करना हिंदी, English की तैयारी करना तो English में क्लिक करना, और एक एक चैप्टर बाय चैप्टर आज सभी साथी के लिए होमवर्क दे रहा हूँ। इंडियन सिविलाइजेशन कल्चर, ये चैप्टर अभी आकर क्या कर लेना, आपको पढ़ लेना है, ठीक है, ये आपको पढ़ लेना। जैसे बात हो रही है, पहला क्वेश्चन है क्या, डैश वे सर्टिफाइड, कौन संतुष्ट थे छोटे गांव से, तो हमारे पूर्वजों थे our इंस्ट्रक्टर, यहाँ पर आंसर भी दिया गया था, आप लोग आराम से पढ़ लीजिए, याद कर लीजिएगा। एंड उसके बाद आपको देखो टेस्ट लगाने के लिए यहाँ पर ऑप्शन दिया गया, स्टार्ट का बटन है, स्टार्ट पर क्लिक कीजिएगा और अपना नाम लिखिएगा जो भी नाम है, एंड नेक्स्ट पर क्लिक करके आपको टेस्ट लगाना जरूरी है, ठीक है। तो इस प्रकार आप गलत सही जैसे मारोगे आपको बता दे ये गलत मारे या सही मारे, ये आपको बता दे। जैसे हमने सही मारा ये बता दिया सही है। एंड उसके बाद फिनिश पर जब क्लिक करोगे तो आपके सामने यहाँ पर रिजल्ट खुल के आ जाएगा कि आपको आपका मार्क्स जो है कितना मिला है। केमिस्ट्री फिजिक्स का क्लास जो है सेवन पी एम में होगी, तो सभी बच्चे सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन मिल जाएगा, आप लोग प्रेस करके बेल आइकन रख लीजिए। तो इस प्रकार टेस्ट लगाइए सभी बच्चे। आज के लिए होमवर्क है आपके English 100 Marks का फर्स्ट चैप्टर। आप लोग सभी बच्चे आइए गूगल में सर्च कीजिए Education Galaxy और टेस्ट लगा लीजिए, और टेस्ट में जितना भी आपको मार्क्स आएगा वो आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कीजिएगा। और आज का वीडियो कैसा लगा ये भी आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करना। हम मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching. और आज का पीडीएफ आपको Telegram पे प्रोवाइड करा दिया जाएगा, ठीक है, जस्ट आपको क्लास के पाँच दस मिनट बाद, तो आप लोग जरूर ज्वाइन होना, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया, व्हाट्सएप में भी ज्वाइन हो जाओ और Telegram में भी। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks.